नमस्कार मेरे भाई साहब, मेरे बहनों भाइयों, नमस्कार। इस वक्त हम बूंदी ज़िले के हिंडोली तहसील के ग्राम अलोद के अंदर मौजूद हैं और ये हॉस्पिटल से बहुत पास एक खेत है, पास में सड़क है। तो मैं इस सड़क से गुजर रहा था, ये चतुर्भुज जी का खेत है और मैं इस सड़क से गुजरते हुए अपने आप को ये वीडियो बनाने से नहीं रोक सका। देखिए इस खेत में ये गेहूं का खेत है और ये पानी पिला रहे हैं और इस पानी पिलाने के दौरान देखिए कितने सारे बगुले, ये भारतीय पक्षी हैं जो अपना दाना लेने के लिए यहाँ पर इकट्ठे हैं और यहाँ पर ये कलरव कर रहे हैं। हर आता जाता इंसान इनकी तरफ देख रहा है, प्रसन्न हो रहा है। मैं भी देख रहा था, मुझसे रहा नहीं गया, अपनी गाड़ी रोककर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं चतुर्भुज जी को और चतुर्भुज जी के परिवार को भी आपसे रूबरू करवाता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको इन जानवरों को दिखाता हूँ, देखिए कितने सारे हैं। अब मैं आता हूँ सीधा चतुर्भुज जी के पास में। नमस्कार भाई साहब, थोड़ा सा आगे आ जाओ चतुर्भुज जी। क्या नाम है आपका?
छत्रपति जी।
वेरी गुड। आप, आप ये बताइए कि ये आप खेती करते हो तो ये कितने सालों से कर रहे हो?
ये खेती करी है साठ साल।
साठ साल हो गए। अच्छा, ये बुगले रोज आते हैं तो ये अप, अपन के यहीं के रहने वाले हैं?
रोज। अटे के रहने वाले।
धन्यवाद आपको, धन्यवाद। क्या नाम है भैया?
टिंकू कुमावत।
टिंकू कुमावत, आप भी यहीं रहते हो?
हाँ।
तो इन बुगलों के बारे में हमें बताओ कि ये शाम को कब तक रहते हैं, या आपको कोई अलग से इनको खाना भी देना पड़ता है क्या?
नहीं, ये शाम तक तो पाँच बजे तक ही रहते हैं और फिर नीमड़ियों पे बैठ जाते हैं।
अच्छा, फिर नीमड़ी पे बैठ जाते हैं। आप आगे आइए, आप आगे आइए। आप इसी गांव के रहने वाले हो? आपने कोविड का टीका लगा लिया है क्या? अच्छा, ये जो तीसरा टीका दस तारीख से शुरू होने वाला है, इसको भी लगाओगे आप? मैं आपको जानकारी दे दूं कि दस तारीख से तीसरा टीका साठ साल के ऊपर के आदमियों के लगाने लगाने जा रही है सरकार, तो आप ज़रूर लगवाना। आगे आओ बहन जी, बहन जी आगे आओ। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। रूपा।
खाना खा लिया आपने?
आओ खाली।
क्या खाना खाया आज?
गाँव की रोटी और
गाँव की रोटी और अरी की सब्जी।
अरबी की सब्जी खाई है, गेहूं की रोटी खाई है। तो ये खेत आपका ही है?
हाँ, ये तो बनेगा चके तो।
अच्छा, बने गए तो आप आदोली करती हो।
हाँ, अब आदोली।
तो ये इन बुगलों के बारे में बताओ ना मुझे कि ये हर साल आते हैं, कब तक रहते हैं, कोई इनको नुकसान तो नहीं पहुंचाता है?
अच्छा हर साल ही आओ जी, तो नीमड़े बैठ जाओ शाम का पे।
शाम को निबड़ी में। नमस्कार बहन, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। रिंकू।
पढ़ाई कहाँ तक करी बेटा?
नकरी।
न कर।
पढ़ाई करना चाहिए ना यार, पढ़ाई नहीं करी आपने। अच्छा मुझे ये बताओ, इस खेत पे आप काम करती हो अपनी मम्मी के साथ में, तो ये बताओ कि ये बुगले शाम को आ जाते हैं, शाम को चल जाते हैं, सुबह आ जाते हैं, तो रोज का ये चलता है क्या?
रोज का यही चलता है।
रोज का ये चलता है। तो इससे क्या गेहूं के फसल के अंदर फायदा है क्या?
फायदा नहीं।
फायदा तो है ना, ये कम से कम जीव जंतु खाते हैं, ये
कीड़ा खाओ कीड़ा खाओ जी।
हाँ
कीड़ा खाते हैं तो फायदा है।
फायदा ही।
ठीक है साहब, बहुत अच्छी बात है। और मैं एक बार और आप लोगों को ये पूरा का पूरा खेत दिखा देता हूँ, ये बगले दिखा देता हूँ। और इनके पैसे इस बार एक लाख साठ हज़ार रुपये इनमें इसमें लग गए हैं। तो मेरी भगवान से ये कामना है, मेरी भगवान से ये प्रार्थना है कि इस बार इनकी फसल बहुत ही अच्छी हो। और इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। धन्यवाद।